तो फ्रेंड्स चलिए आज हम कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटिव। तो देखिए मेरे पास हीरो कंपनी का ग्लैमर एफ आई वाली वेरिएंट बाइक है और बी एस सिक्स बाइक है। इस बाइक में अभी ठंड का मौसम में बहुत सारा बाइक में आप देखे हुए हैं कि silencer से बहुत ज़्यादा वाष्प निकल रहा है, पानी निकल रहा है। ये क्यों निकल रहा है और इसका निकलने से क्या प्रभाव होगा ये भी आपको हम बतलाएंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए बाइक का जो silencer है, ये एग्जॉस्ट silencer, ये बाइक का पोल्यूशन कम करने के लिए लगा हुआ है। जो बाइक में silencer लगा है, इस silencer का जो वर्क है, इस इंजन के अंदर देखिए एयर और फ्यूल का इसके अंदर मिक्सचर होता है और ये ब्लास्ट होता है। इसके अंदर जो जहरीली गैसें हैं वो गैसें इस silencer के अंदर जा कर के कम हो जाता है। अगर हम मान लीजिए silencer को यहाँ से खोल करके साइड कर देंगे तो बाइक का साउंड भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और इसके अंदर से जहरीली गैसें निकलेगा, वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होगा। और बहुत सारा बाइक में आप ठंड के मौसम में देखे हो जाए कि silencer से इधर से वाष्प बन के पानी निकलते रहता है। वो पानी कहाँ से निकलता है और बाइक में पानी निकलने से क्या प्रभाव होगा। बहुत सारा बाइक में आप देखिए वाष्प बन के निकल रहा है। जैसे अभी हम इस बाइक को स्टार्ट करके आपको दिखला रहे हैं, इधर देखिए कितना ज़्यादा वाष्प निकल रहा है। बाइक को थोड़ा रेस्ट देते हैं, देखिए कितना ज़्यादा वाष्प निकल रहा है, कितना ज़्यादा वाष्प निकल रहा है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कितना ज़्यादा पानी निकल रहा है। नीचे भी देखिए पानी टपक रहा है। देखिए जो भी बाइक है, चाहे फोर व्हीलर है, जो भी गाड़ी है, सभी बाइक के अंदर silencer के अंदर एक कैटलिटिक कन्वर्टर लगा रहता है, जो कि बाइक के से अंदर से जो जहरीली गैसें निकलता है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, उस कैटलिटिक कन्वर्टर में जाता है और वहाँ से उसको वाष्प में कन्वर्ट कर देता है। इस बहुत सारे बाइक में आप देखे हुए ठंड महीना में silencer से वाष्प निकलते रहता है। और दूसरा जो आपको प्रॉब्लम हम बतला रहे हैं, अगर आपका बाइक का silencer से वाष्प निकल रहा है तो आप समझ लीजिए कि बाइक का इंजन में कहीं से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है और बाइक का पोल्यूशन बिल्कुल कम है, बाइक पोल्यूशन नहीं कर रहा है। ये वाष्प बहुत सारा बाइक में नहीं भी बनता है, तो आप ये नहीं सोचिए कि मेरे बाइक में नहीं बन रहा है वाष्प तो बाइक पोल्यूशन कर रहा होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स आप सब सोच रहे होगा कि अगर silencer से पानी आ रहा है या वाष्प बन रहा है silencer के अंदर, तो इसके अंदर रस्ट लग जाएगा, जंग लग जाएगा, ऐसा आपको बाइक में कुछ भी नहीं होगा। silencer के नीचे यहाँ पे एक ठो हॉल दिया रहता है, जो भी इसके अंदर वाष्प बनता है, पानी बनता है, वो यहाँ से बाहर निकल करके आ जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं बाइक को हम स्टार्ट किए, यहाँ टोटल पानी नीचे आ गया। यहाँ का हॉल शायद हमको लग रहा है जाम हो गया, इसको हम फ्री कर देंगे बाद में, नहीं तो वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो जाएगा। और चाहे तो आप ठंड के मौसम में इस silencer के अंदर डब्ल्यू डी फोर्टी आता है, जो रस्ट को क्लीन करता है, जंग को क्लीन करता है, वो इसके अंदर थोड़ा आप स्प्रे कर सकते हैं, या नहीं तो आपको हम इसका सिंपल सा आपको ट्रिक बता रहे हैं। आप किसी भी मैकेनिक या वर्कशॉप पे जा करके आपको ठंड के मौसम में ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक बार इस ट्रिक का यूज कर लेना है। इससे भी आपके बाइक में साइलेंसर के अंदर रस्ट नहीं लगेगा। वो क्या करना है वो हम आपको बतला रहे हैं। ये ऑयल कुप्पी है, इसमें हमने नया इंजन ऑयल भर रखे हैं। ये आपके पास नहीं होगा, हर किसी के पास नहीं होता, ये मैकेनिक के पास ही इसका यूज होता है। कि बाइक में ठंड के मौसम में आप इसको साइलेंसर के अंदर रख करके इसको ऐसे एक दो बार दबा दीजिए, इस साइलेंसर के अंदर नया इंजन ऑयल जो है सो चला जाएगा। इससे आपको क्या होगा कि बाइक के साइलेंसर के अंदर जो भी वाष्प बनेगा उससे इस साइलेंसर के अंदर रस्ट नहीं लगेगा, जंग नहीं लगेगा और आपका बाइक का साइलेंसर खराब भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बतलाइए। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक के लिए इतना ही।
तब तक पहुँचे।
मिलते हैं बहुत जल्द हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में।